Hello everyone. So the topic for the today is the oxidizing property of KMnO4. KMnO4 जो है and K2Cr2O7, these are the two uh, famous oxidizing agent. तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जो KMnO4 है उसके कौन-कौन से Oxidising एक्शन होते हैं। इसके अलावा acidic medium में क्या करता है वो, basic medium में क्या करता है, दोनों चीज़ें देखेंगे। इसके अलावा K2Cr2O7 का भी सेम चीज़ें देखेंगे। तो, तो the topic for today is oxidising action of KMnO4, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास Oxidising एक्शन में हमें ये पता होना चाहिए कि how to balance a redox reaction, एक Reaction को कैसे बैलेंस करते हैं। तो उसके लिए कुछ रूल्स होते हैं। acidic medium के लिए अलग रूल्स होते हैं और basic medium के लिए रूल्स अलग होते हैं, ठीक है। तो एक करके देखते हैं क्या क्या रूल्स होते हैं। देखो, सबसे पहला रूल होता है balance the elements other than oxygen and hydrogen by simply multiplying with a suitable number, ठीक है। सेम रूल बेसिक में भी चलता है, ठीक है। सेकंड पॉइंट होता है, और यही वाला इंपॉर्टेंट है, for balancing oxygen add equal number of, और you can say equivalent number of water molecule to the deficient side of, to the deficient side of oxygen. जिस तरफ ऑक्सीजन कम होते हैं उस तरफ क्या करते हैं हम, उतने ही वाटर मॉलिक्यूल, जितने ऑक्सीजन मॉलिक्यूल कम है उतने ही वाटर मॉलिक्यूल क्या करते हैं, डेफिशिएंट साइड में ऐड कर देते हैं। बेसिक में क्या करते हैं, add equivalent number of water molecule to the rich side of oxygen, ठीक है, to the rich side of oxygen. जिस तरफ ऑक्सीजन ज़्यादा है उस तरफ क्या करते हैं हम, जो वाटर मॉलिक्यूल है उसको ऐड करते हैं। तो बेसिक और acidic medium में यही मेन डिफरेंस होता है। acidic में क्या कर रहे हैं हम, acidic में हम जिस तरफ डेफिशिएंट साइड है डेफिशिएंट साइड में ऐड कर रहे हैं। इसके अलावा बेसिक में क्या कर रहे हैं हम, जिस तरफ रिच साइड है तो रिच साइड में हम ऑक्सीजन को ऐड कर रहे हैं, ठीक है। तो this is the basic difference है, याद रखना है हमें। तो third rule is to balance hydrogen add equivalent number of, add Equivalent number of H plus ion on the opposite side of H two O, ठीक है। तो इसमें क्या करना है हमें कि जितने भी हमने वाटर मॉलिक्यूल ऐड किए हैं उसके अपोजिट साइड में क्या करना है हमें H plus ion add कर देने हैं, ठीक है। इसको भी हम क्वेश्चन के फॉर्म में देखेंगे तो ज़्यादा समझ आएगा। इसका जो तीसरा पॉइंट है इसमें हमें क्या करना है, ऐड करना है O H minus ion on the opposite side of H two O. जिस तरफ हमने एच टू ऐड किया था उसके अपोजिट साइड में क्या करना है हमें O H minus ion add कर देने हैं, ठीक है। तो बेसिक सा डिफरेंस है, याद रखना है। तो सबसे पहला रूल क्या था कि अगर हमारे पास एक रिएक्शन में ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को छोड़ के जो भी एलिमेंट है उसे हम सिंपली टू फोर जो भी आएगा उसको लगा के बैलेंस कर लेंगे। सेकंड फॉर balancing ऑक्सीजन और हाइड्रोजन, उसके लिए क्या क्या रूल है, अलग अलग होते हैं acidic और बेसिक में। ऑक्सीजन के लिए क्या करना है हमें, equivalent number of water molecule on the deficient side, तो हमें डेफिशिएंट साइड में वाटर मॉलिक्यूल ऐड करना है। बेसिक में क्या करना है, बेसिक में हमें रिच साइड में ऐड करना है, ठीक है। इसके अलावा हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए equivalent number of water molecule is added to the opposite side of water. जिस तरफ हमने वाटर ऐड किया है उसके अपोजिट साइड में क्या कर देंगे, एच प्लस आयन ऐड कर देंगे। इसके अलावा बेसिक के लिए क्या करेंगे, जिस तरफ वाटर ऐड किया है उसके अपोजिट में क्या करेंगे हम, O H minus ion add कर देंगे। तो ये बेसिक से रूल्स होते हैं जो हमें याद रखने हैं, ठीक है। और फोर्थ पॉइंट जो है वो रहेगा कि balance the charge by adding electron, balance the charge by adding electron. तो ये चार पॉइंट है जिसमें हमें केमिकल रिएक्शन को बैलेंस करना होता है। सो जो नेक्स्ट टॉपिक हम देख रहे हैं that is equivalent weight of KMnO4। Potassium permanganate का इक्विवेलेंट वेट कैसे निकाला जाता है, और ये दो जगह देखेंगे हम। पहला देखेंगे हम acidic medium and second one is in neutral, slightly basic और न्यूट्रल मीडियम। तो ये दो जगह हमें देखना है कि जो KMnO4 है उसका इक्विवेलेंट वेट कितना होता है, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी आ जाता है। इसके अलावा एमसीक्यू में भी आ जाता है ये क्वेश्चन, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, ये बात ध्यान रखनी है। तो हमें ध्यान क्या रखना होता है, अगर हम बात कर रहे हैं acidic medium की, तो acidic medium में जो KMnO4 है वो किस में कन्वर्ट होता है, वो M N two plus ion में कन्वर्ट होता है। ये बात हमें ध्यान रखनी है। Acidic medium में MnO4 जो आयन है it get converted to M N two plus ion. यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है इसकी, प्लस सेवन, प्लस सेवन से टू में जा रहा है तो क्या हो रहा है यहाँ पर, रिडक्शन हो रहा है। अगर KMnO4 खुद रिड्यूस हो रहा है तो दूसरे को क्या करेगा, ऑक्सीडाइज करेगा। तो KMnO4 is a strong oxidising agent. तो ये बात हमें ध्यान रखनी है। अब देखो, क्योंकि मीडियम acidic है और यहाँ पर अभी हमने रूल क्या देखा था ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए। देखो यहाँ पर कितने का डिफरेंस है, इस तरफ टोटल ऑक्सीजन कितने हैं यहाँ पर, इस तरफ ऑक्सीजन है टोटल फोर और यहाँ पर कितने ऑक्सीजन है, जीरो। तो कितने का डिफरेंस हुआ, टोटल चार का डिफरेंस हुआ।
ठीक है, तो देखो acidic medium का रूल क्या था, for balancing oxygen add equivalent number of water to the deficient side. कहाँ वाटर ऐड करना है मुझे, डेफिशिएंट साइड, जिस तरफ ऑक्सीजन कम है मुझे उस तरफ वाटर मॉलिक्यूल ऐड करने हैं। तो चलो इसमें करते हैं। देखो तो डेफिशिएंट साइड कौन सी हुई, यहाँ पर तो फोर है, यहाँ पर जीरो, तो डेफिशिएंट साइड कौन सी हुई, ये जीरो वाली हुई। और कितने का डिफरेंस है, टोटल चार का डिफरेंस है। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम, फोर एच टू ऐड कर देंगे। जितने हमने एच टू ऐड किए हैं उसके डबल हम क्या करेंगे, यहाँ पर एच प्लस आयन ऐड कर देंगे। देखो इतना करते ही जो रिएक्शन है बैलेंस हो गई। सिंगल मैग्नीज, सिंगल मैग्नीज, इस तरफ आठ हाइड्रोजन है, इस तरफ भी आठ हाइड्रोजन, इस तरफ फोर ऑक्सीजन और इस तरफ भी फोर ऑक्सीजन। तो हमारे पास आयंस जो हैं जितने भी एलिमेंट्स थे वो सब बैलेंस हो चुके हैं। अब मुझे बस चार्ज करना, चार्ज बैलेंस करना बाकी है, बाकी है। यहाँ माइनस वन और यहाँ पर प्लस एट, तो टोटल चार्ज यहाँ पर कितना है, प्लस सेवन का चार्ज है, यहाँ पर कितना है, प्लस टू। देखो एक तरफ प्लस टू है, एक तरफ प्लस सेवन है, तो क्या करेंगे, यहाँ पर फाइव इलेक्ट्रॉन ऐड कर दो। इलेक्ट्रॉन पे चार्ज माइनस होता है, जहाँ जाएगा वहाँ माइनस लेके आएगा। तो प्लस सात पहले से ही था, यहाँ पर हमने क्या किया, पाँच इलेक्ट्रॉन और जोड़ दिए। इलेक्ट्रॉन आएगा तो क्या लेके आएगा, माइनस लेके आएगा। तो प्लस सेवन और माइनस फाइव कितना हो गया ये, प्लस टू। तो मेरे पास रिएक्टेंट साइड में भी कितना हो गया, प्लस टू। प्रोडक्ट साइड में तो प्लस टू पहले से ही था, तो यहाँ से चार्ज बैलेंस हो गया। तो हमारे पास जो बैलेंस इक्वेशन है वो आ गई, ठीक है। तो this is a balanced form of KMnO4 in acidic medium, ठीक है। अब देखो जो इक्विवेलेंट वेट होता है उसका फॉर्मूला पता क्या है। अब जो इक्विवेलेंट वेट होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, वेट ऑफ KMnO4, इसके अलावा number of electron used in the reaction, ठीक है। तो इक्विवेलेंट वेट निकालने के लिए वैसे बहुत सारे फॉर्मूले होते हैं इक्विवेलेंट वेट के। यहाँ पर क्योंकि हमारे पास एक redox reaction चलेगी और ऑक्सीडाइजिंग या रिड्यूसिंग एजेंट में जो इक्विवेलेंट वेट निकालते हैं वो इस तरह से निकालते हैं। जो ऊपर रखेंगे हम जिस भी कंपाउंड का मुझे निकालना है इक्विवेलेंट वेट, उसका मॉलिक्यूलर वेट रखेंगे, दिस इज मॉलिक्यूलर वेट, और नीचे रखेंगे कि जब वो रिएक्शन को बैलेंस कर रहे हैं तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन यूज हो रहे हैं उस रिएक्शन में। देखो अगर हम KMnO4 का वेट निकालते हैं तो KMnO4 जो है उसका मॉलिक्यूलर वेट होता है 158, KMnO4 का मॉलिक्यूलर वेट होता है 158, ठीक है। इसके अलावा कितने इलेक्ट्रॉन यूज़ हो रहे हैं इसमें, फाइव इलेक्ट्रॉन यूज़ हो रहे हैं, तो 158 कितने इलेक्ट्रॉन यूज़ हो रहे हैं, फाइव इलेक्ट्रॉन यूज़ हो रहे हैं। तो इसको अगर आप डिवाइड करोगे तो डिवाइड करने पे आ जाएगा ये 31.6। तो this is the equivalent weight of KMnO4। तो ये है KMnO4 का इक्विवेलेंट वेट, ठीक है। बहुत सिंपल है, कैसे निकाला हमने, acidic medium में KMnO4 जो है वो किस में कन्वर्ट होता है, एम एन टू प्लस में कन्वर्ट होता है, उसको हमने कन्वर्ट कर लिया। उसके बाद सिंपल हमने जो acidic medium का balancing का रूल है उसको यूज़ किया और balancing के रूल को यूज़ करके हमने क्या किया, इलेक्ट्रॉन फाइंड कर लिया हमने कि कितने इलेक्ट्रॉन यूज़ होते हैं। उसके बाद हमने जस्ट सिंपल जो उसका मॉलिक्यूलर वेट होता है उसको हमने क्या किया, जितने इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट कर रहे थे उतने इलेक्ट्रॉन से डिवाइड कर दिया हमने, और फाइनली हमारे पास क्या हुआ, इक्विवेलेंट वेट आ गया KMnO4 का, ठीक है। सिंपल है एकदम।
जो सेकंड पॉइंट रहेगा वो है equivalent weight of KMnO4 in neutral medium. तो सबसे पहले देखा था हमने acidic medium में कैसे निकालते हैं इक्विवेलेंट वेट, अब देखेंगे न्यूट्रल मीडियम में कैसे निकालते हैं इक्विवेलेंट वेट। तो न्यूट्रल मीडियम में क्या होता है, जो KMnO4 है it gets converted to MnO2, और वी कैन से यहाँ से के को हटा दो, we can just write permanganate ion. तो जब परमैंगनेट आयन है वो किसमें कन्वर्ट होता है, MnO2 में कन्वर्ट होता है। बैलेंसिंग करेंगे, देखो मीडियम कौन सा है, basic medium रहेगा। तो देखो बैलेंस करने के क्या रूल देखा था हमने, देखो मैग्नीज सिंगल मैग्नीज सिंगल, तो इसको तो बैलेंस करने की कोई जरूरत नहीं है, पहले से बैलेंस है। ऑक्सीजन देखो यहाँ पर कितने ऑक्सीजन है, 4 ऑक्सीजन, यहाँ पर 2 ऑक्सीजन, ठीक है। तो ये है हमारे पास रिच साइड जहाँ पर ज़्यादा ऑक्सीजन है, और ये है हमारे पास डेफिशिएंट साइड जहाँ पर ऑक्सीजन कम है। और डिफरेंस कितने का आया, यहाँ पर 4, यहाँ पर 2, तो डिफरेंस है हमारे पास 2 ऑक्सीजन का डिफरेंस है। जिस तरफ रिच साइड ऑफ ऑक्सीजन है उस तरफ क्या करेंगे हम, 2 वाटर मॉलिक्यूल ऐड कर देंगे, और जितने वाटर मॉलिक्यूल हमने ऐड किए हैं उससे डबल क्या करेंगे हम, फोर ओ एच माइनस उसके अपोजिट डायरेक्शन में ऐड कर देंगे, ठीक है। अब देखो हमारे पास बैलेंस हो चुकी है, सिंगल मैग्नीज सिंगल मैग्नीज, यहाँ पर 4 हाइड्रोजन, यहाँ पर भी 4 हाइड्रोजन, यहाँ पर ऑक्सीजन 4 इधर से और 2 यहाँ से, 6 ऑक्सीजन, यहाँ से भी 4 यहाँ से और 2 यहाँ से, 6 ऑक्सीजन। तो ये जो बैलेंस है रिएक्शन हो चुकी है। अब इसके बाद देखेंगे चार्ज, तो देखो यहाँ पर चार्ज कितना है, इसका माइनस वन और यहाँ पर इसका 4 माइनस, ठीक है। और तो किसी मॉलिक्यूल के ऊपर चार्ज नहीं है, ये न्यूट्रल है, ये भी न्यूट्रल है, किसी के पास चार्ज नहीं है। अब देखो यहाँ पर 4 माइनस है और यहाँ पर 1 माइनस है, तो क्या करेंगे, यहाँ पर मैं यहाँ पर 3 इलेक्ट्रॉन और ऐड कर दूँ। इलेक्ट्रॉन पर चार्ज माइनस होता है, जहाँ जाएगा वहाँ माइनस लेके आएगा, तो माइनस वन पहले से ही था, मैं 3 माइनस और ले आया यहाँ पर, तो टोटल माइनस कितने हो गए यहाँ पर, टोटल माइनस हो गए 4, ठीक है। यहाँ पर 4 माइनस ऑलरेडी थे, तो यहाँ से रिएक्शन बैलेंस हो चुकी है। तो रिएक्शन बैलेंस करने के लिए मैंने कितने इलेक्ट्रॉन का यूज़ किया, 3 इलेक्ट्रॉन का यूज़ हुआ रिएक्शन को बैलेंस करने के लिए, ठीक है। इसके अलावा इक्विवेलेंट वेट निकालने का फॉर्मूला वही सेम रहेगा। इक्विवेलेंट वेट कैसे निकालते हैं, atomic weight of KMnO4 divide by number of electron used, ठीक है। तो ये हमारे पास फॉर्मूला होता है, जैसा भी लिखा था हमने ऊपर। देखो एटॉमिक वेट कितना होता है KMnO4 का, 158, और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने यूज़ हुए हैं यहाँ पर, देखो टोटल 3 इलेक्ट्रॉन यूज़ हुए हैं, तो इसको क्या करेंगे हम 3 से डिवाइड कर देंगे और फाइनली जो आंसर आएगा हमारे पास वो आ जाएगा 52.67, ठीक है। तो this is the equivalent weight of KMnO4 in basic medium and this is the equivalent weight of KMnO4 in acidic medium. तो ये दोनों इक्विवेलेंट वेट ध्यान रखने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। एमसीक्यू में बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है ये कि इक्विवेलेंट वेट KMnO4 के acidic और basic medium में कितने कितने होते हैं, तो दिस इज इंपॉर्टेंट। देखेंगे हम oxidising action of KMnO4। जो KMnO4 है it is a very good oxidising agent. तो उसका Oxidising एजेंट चलते कैसे हैं, उसमें क्या क्या Reaction होती है उसको देखेंगे हम, ठीक है। तो देखो Oxidising action of KMnO4 में हमें दो बातें ध्यान रखनी है, acidic और basic medium में क्या क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले देखेंगे हम acidic medium में, इन acidic medium, ठीक है। तो एकदम सिंपल सिंपल सी है। देखो पहला Reaction तो मुझे याद रखना क्या है कि जो KMnO4 है, और वी कैन ओनली से जो परमैंगनेट आयन है ये एम एन टू प्लस में कन्वर्ट होता है, फर्स्ट बात तो ध्यान रखनी है। इसके अलावा अगर बात करें basic medium की, इसमें जो परमैंगनेट आयन है it get converted to M N O two, M N O two में कन्वर्ट होता है। तो पहली बात तो हमें ध्यान रखनी है, ठीक है, कि जो पोटेशियम परमैंगनेट है वो कन्वर्ट किस में किस में होता है, तो दोनों बातें ध्यान रखनी है। इसके अलावा जो एफ ई टू प्लस है it get converted to F E three plus, जो फेरस फॉर्म है वो फेरिक फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी। I minus it get converted to I two, iodide जो है ये आयोडीन में कन्वर्ट हो जाएगा। ये सारे के सारे ऑक्सीडाइज हो रहे हैं। देखो यहाँ जो इसका ऑक्सीडेशन नंबर है वो कितना है, जीरो है, sorry oxidation number is minus one, और यहाँ पर कितना है, जीरो है, ठीक है। यहाँ प्लस टू है और इस तरफ प्लस थ्री है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज हो रहा है। और यहाँ पर एम एन ओ फोर जो है प्लस सेवन में है, प्लस सेवन से कहाँ पर आ रही है, प्लस टू में आ रहा है, तो यहाँ पर ये रिड्यूस हो रहा है, दूसरे को क्या करेगा, ये ऑक्सीडाइज करेगा। इसके अलावा the third one is C two O four two minus, जो oxalate आयन है, तो oxalate आयन को अगर हम KMnO4 के साथ Reaction कराते हैं then it get converted to C O two, C O two में ऑक्सीडाइज हो जाता है। इसके अलावा द फोर्थ वन इज, अगर मेरे पास एच टू एस है, दिस इज सल्फाइड आयन, तो सल्फाइड आयन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सल्फर में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके अलावा फिफ्थ वन इज, अगर मेरे पास सल्फाइट है, सल्फाइट, तो sulphite get converted to sulphate, ठीक है, सल्फेट में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके अलावा अगर मेरे पास नाइट्राइट है, it get converted to N O three minus and that is nitrate. तो ये सब हमारे पास Oxidising एक्शन है KMnO4 के, ठीक है। टू प्लस थ्री प्लस में कन्वर्ट हो रहा है, आयोडीड आयोडीन में कन्वर्ट हो रहा है, oxalate सी ओ टू में, सल्फाइड सल्फर में, सल्फाइड सल्फेट में और नाइट्राइट नाइट्रेट में। तो these are the oxidising action of KMnO4 in acidic medium, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे हम basic medium में। तो basic medium में जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ध्यान रखना है हमें कि जो आई माइनस है it get converted to I O three minus, ठीक है। जो iodide है it get converted to iodate, ठीक है। सिंपल सा है, मगर बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। देखो यहाँ पर इसका ऑक्सीडेशन नंबर माइनस वन है, फाइव, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ पर माइनस वन से प्लस फाइव में जा रहा है, क्या हो रहा है इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है, ठीक है। सेकंड पॉइंट जो ध्यान रखना है हमें, S two O three two minus ये कन्वर्ट होता है S O four two minus में, इसका नाम है thiosulphate. तो thiosulphate get converted to sulphate ion, ठीक है। थर्ड पॉइंट जो ध्यान रखना है हमें, S two O five two minus it get converted to S O four two minus, इसका नाम होता है metabisulphite, metabisulphite converted to sulphate, ठीक है। तो ये basic medium में इसका ऑक्सीडाइजिंग एक्शन है। तो acidic medium में कौन किसमें कन्वर्ट होता है, basic medium में कौन किसमें कन्वर्ट होता है, दोनों बातें इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखनी है। इसके अलावा देखो आप ऐसे बना सकते हो, जैसे हमारे पास अगर बी आर माइनस है, ब्रोमाइड है, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा B R O three minus में। सेम किसके जैसा है, सेम आयोडीन के जैसा ही है। देखो आयोडीन में आयोडाइड से कहाँ जा रहा था, आयोडेट में, यहाँ पर ब्रोमाइड से कहाँ जाएगा, ब्रोमेट की तरफ जाएगा। तो सिमिलर ही है, हेलोजन जो है सेम तरीके से चलेंगे, ठीक है। तो these are the oxidising action. अब एक Reaction को बैलेंस करके देखते हैं कि how to balance a redox reaction. तो लाइक हमारे पास MnO4 है, Fe2+ और ये acidic medium में दे रखा है, ठीक है। हमें पूछा है बैलेंस करो Reaction को। अब देखो इसमें मुझे पता होना चाहिए कौन किसमें जाता है, ठीक है। देखो तो मुझे पता है कि जो MnO4- है और मीडियम अगर acidic रहे तो किसमें कन्वर्ट होता है वो, it get converted to Mn2+, और Fe3+ किसमें कन्वर्ट होता है, Fe2+ get converted to Fe3+। यहाँ से यहाँ पर क्या हो रहा है, रिडक्शन, और यहाँ से यहाँ पर क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन। तो this is redox reaction. यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सेवन है, प्लस सेवन से टू में जा रहा है, और यहाँ पर प्लस टू से प्लस थ्री में जा रहा है, ठीक है। अब देखो this is reduction half reaction, this is oxidation half reaction. अब दोनों को हम अलग अलग बैलेंस करेंगे। तो सबसे पहले लेते हैं हम ऑक्सीडेशन हाफ Reaction. देखो इसमें क्या हो रहा है, Fe2+ किसमें कन्वर्ट हो रहा है, Fe3+ में कन्वर्ट हो रहा है। सिंगल आयरन सिंगल आयरन, ये तो बैलेंस करने की जरूरत ही नहीं है इसमें। यहाँ पर देखो चार्ज कितना है, चार्ज यहाँ पर प्लस टू का चार्ज है और यहाँ पर प्लस थ्री का चार्ज है। तो क्या करो, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन ऐड कर दो, ठीक है, हो गया बैलेंस। एक इलेक्ट्रॉन ऐड कर दिया, कितना आ गया, माइनस टू आ गया। इलेक्ट्रॉन जहाँ पर भी आएगा वहाँ पर नेगेटिव लेके आएगा, तो यहाँ पर कितना आ गया, टू का चार्ज आ गया। थ्री में से वन माइनस किया, टू आ गया, ठीक है। Second is reduction half reaction. तो रिडक्शन में क्या हो रहा है, MnO4- किसमें कन्वर्ट हो रहा है, Mn2+ में। इसके बैलेंसिंग अभी हमने ऊपर देखी थी। यहाँ पर चार ऑक्सीजन है, यहाँ पर एक भी ऑक्सीजन है, कितने का डिफरेंस है, चार का डिफरेंस है। तो फोर वाटर मॉलिक्यूल ऐड कर दो डेफिशिएंट साइड में, और उसके अपोजिट में एट एच प्लस। इतना करते ही क्या हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा। अब चार्ज देखो यहाँ पर एट प्लस और वन माइनस, यहाँ पर प्लस सेवन का चार्ज है और यहाँ प्लस टू का चार्ज है।
तो क्या करो, यहाँ पर फाइव इलेक्ट्रॉन ऐड कर दो, ठीक है। देखो बैलेंस हो गया ये। तो इस तरह से हम सिंपली क्या करते हैं, बैलेंस कर लेते हैं। इन दोनों रिएक्शन को मुझे करना है ऐड। अब मुझे इन दोनों रिएक्शन को ऐड करना है। ऐड करने के लिए क्या होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन जो है वो कटने चाहिए। देखो अगर मैं इस वाली रिएक्शन में फाइव से मल्टीप्लाई कर दूँ तो फाइव से मल्टीप्लाई करने के बाद कितना हो जाएगा, यहाँ पर फाइव, यहाँ भी फाइव और यहाँ टू वन इलेक्ट्रॉन है, फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। अब ओ एच आर को ऐड कर दो आर एच आर में, तो जब दोनों को ऐड कर दोगे तो देखो फाइनली हमारे पास क्या हो जाएगा, इस फाइव इलेक्ट्रॉन से फाइव इलेक्ट्रॉन कट गए और तो कुछ नहीं कर सकता, जो बचा उसे लिख दो। तो फाइनली मेरे पास क्या बच गया, M N four minus plus five F E two plus plus eight H plus gives out M N two plus plus five F E three plus plus four H two O, ठीक है। ये हमारे पास आगे रिएक्शन। अब देखो चेक कर लेते हैं कि बैलेंस हुआ कि नहीं हुआ। तो यहाँ पर single manganese, single manganese, five iron, five iron, eight hydrogen, eight hydrogen, oxygen देखो यहाँ पर फोर ऑक्सीजन है और यहाँ पर भी फोर ऑक्सीजन है। तो एलिमेंट सारे बैलेंस हैं। अब देखते हैं चार्ज, ये सिंगल माइनस, ये फाइव इंटू टू और ये एट का प्लस, तो यहाँ टोटल कितना चार्ज हुआ, वन माइनस और ये टेन हो गया और ये एट हो गया, तो टोटल चार्ज यहाँ पर हो गया प्लस का सेवनटीन, ठीक है। यहाँ पर देखो ये प्लस टू और ये फिफ्टीन, फाइव इंटू थ्री कर देंगे, फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये मेरे पास टोटल चार्ज हो गया सेवनटीन। तो दोनों तरफ कितना चार्ज है, plus seventeen plus seventeen, reaction balance, ठीक है। तो इस तरह से हम बैलेंस करते हैं किसी भी एक redox reaction को, ठीक है। जो भी हमें रिएक्शन दे रखी होगी उसमें हम उसको ओ एच आर और आर एच आर दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे, उसको हम अलग अलग बैलेंस करेंगे। बैलेंस करने के बाद अगर उसके इलेक्ट्रॉन नहीं कट रहे हैं तो हम उसको किसी भी एक सुटेबल नंबर से मल्टीप्लाई करके इलेक्ट्रॉन को इक्वलाइज कर लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, उसे कट करके फाइनल आंसर लिख देंगे, ठीक है। तो जिस तरह से हम बैलेंस करते हैं एक redox reaction को, इसी का हम क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। लाइक मेरे पास ये दे रखा है, ठीक है, इसको मुझे बैलेंस करना है acidic medium में। तो देखो फिर से वही, हमें पता होना चाहिए कि जो एम एन ओ फोर है वो acidic medium में किस में जाता है, एम एन टू प्लस में। इसके अलावा जो सी टू ओ फोर है ऑक्सलेट है, किस में कन्वर्ट होता है, it get converted to C O two. Oxalate oxidize होकर क्या बनाता है, सी ओ टू बनाता है। देखो ये हो जाएगा मेरा रिडक्शन, ये हो जाएगा ऑक्सीडेशन, ठीक है। ऑक्सीडेशन नंबर चाहे निकालना चाहो तो निकाल भी सकते हो। यहाँ कार्बन प्लस फोर पे है और यहाँ पर कार्बन जो है वो प्लस थ्री पे है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बैलेंस करते हैं ऑक्सीडेशन ऑफ रिएक्शन। देखो ऑक्सीडेशन ऑफ रिएक्शन में C two O four two minus ये किस में कन्वर्ट हो रहा है, it is getting converted to C O two. देखो कार्बन यहाँ पर कितने हैं, दो, यहाँ पर कार्बन एक ही है, तो क्या करो पहले सिंपली टू लगा दो और टू लगाने के साथ ही पूरी रिएक्शन ही बैलेंस हो गई। देखो दो कार्बन, दो कार्बन, इस तरफ चार ऑक्सीजन, टू टू जा फोर, फोर ऑक्सीजन। चार्ज देखो यहाँ पर माइनस टू का चार्ज है और यहाँ पर एक भी चार्ज नहीं है, तो क्या करो यहाँ पर टू इलेक्ट्रॉन ऐड कर दो। इस तरफ भी दो माइनस हो गए और इस तरफ भी दो माइनस हो गए, तो ये हो गया हमारे पास ओ एच आर।
नेक्स्ट देखेंगे आर एच आर। तो आर एच आर को बैलेंस करना हम जानते ही हैं। MnO4 minus किस में कन्वर्ट हो रहा है, it is getting converted to M N two plus. कितने का डिफरेंस है, फोर का डिफरेंस है, तो यहाँ पर फोर एच टू ऐड कर दो, इसके अपोजिट में एट एच प्लस और यहाँ पर फाइव इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो एक हमारे पास आ गया बैलेंस्ड इक्वेशन। अब देखो यहाँ पर फाइव इलेक्ट्रॉन, यहाँ पर टू इलेक्ट्रॉन है, तो कट तो सकता नहीं है, तो क्या करो दोनों को इक्वलाइज करो। इक्वलाइज कैसे करोगे, इस वाले इक्वेशन को आप मल्टीप्लाई करो टू से और इस वाले इक्वेशन को आप मल्टीप्लाई करो फाइव से। तो मल्टीप्लाई करने के बाद जो फाइनल रिजल्ट है वो क्या आ जाएगा, मैं इसको दोबारा से लिख लेता हूँ। तो इसको फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो it five C two O four two minus ये ten C O two plus ten electron. इस वाली रिएक्शन को मल्टीप्लाई करेंगे टू से तो क्या हो जाएगा ये two M N O four minus plus sixteen H plus plus ten electron gives out two M N two plus plus eight H two O, ठीक है। तो ये मल्टीप्लाई करने के बाद मैंने इसको दोबारा से लिख लिया। अब देखो जो कटता है उसे काटो। पहली बात तो टेन इलेक्ट्रॉन से टेन इलेक्ट्रॉन चले गए और तो कुछ कटेगा नहीं, तो जो बचा उसे लिख दो। तो फाइनली हमारे पास क्या आ जाएगा, two M N O four minus plus five C two O four two minus plus sixteen H plus gives out two M N two plus plus ten C O two plus eight H two O, ठीक है। तो ये बैलेंस इक्वेशन आ गई हमारे पास। अब देखो चेक कर लेते हैं कि बैलेंस हुआ कि नहीं हुआ। दो मैंगनीज, दो मैंगनीज, कार्बन यहाँ पर दस है, यहाँ पर भी दस कार्बन है, हाइड्रोजन सोलह, इस तरफ भी हाइड्रोजन सोलह, एट टू सिक्सटीन। ऑक्सीजन देखो यहाँ पर कितने हैं, टेन इंटू टू, तो ट्वेंटी तो यहाँ से हो गए और एट यहाँ से हो गए, तो टोटल हमारे पास ट्वेंटी एट ऑक्सीजन है यहाँ पर, ठीक है। इस तरफ देखो टू इंटू फोर, तो एट ऑक्सीजन तो यहाँ से हो गए, इसके अलावा five into four, twenty oxygen यहाँ से हो गए, तो इस तरह भी टोटल कितने हो गए ट्वेंटी एट, इस तरह भी ट्वेंटी एट और इस तरह भी ट्वेंटी एट, तो ऑक्सीजन भी बैलेंस है, ठीक है। चार्ज देखो यहाँ पर कितने हैं, यहाँ पर देखो टू माइनस और यहाँ पर टेन माइनस और सिक्सटीन प्लस, तो टोटल चार्ज कितना होगा यहाँ पर फोर प्लस का चार्ज आ रहा है टोटल, ठीक है। यहाँ पर देखो दो मैंगनीज है और एक मैंगनीज के ऊपर टू चार्ज है, तो कितना हो गया फोर प्लस, तो यहाँ पर भी चार्ज कितना आ गया फोर प्लस। तो इस तरह से यहाँ पर हमारे पास सारे एलिमेंट बैलेंस हैं और सारे चार्ज बैलेंस हैं। तो इस तरह से हम बैलेंस करते हैं किसी भी एक redox reaction को, ठीक है। Oxidising एक्शन मुझे पता होना चाहिए कौन किस में कन्वर्ट होता है, उसके बाद तो फिर बहुत ही सिंपल है, उनको ओ एच आर और आर एच आर में डिवाइड करो, डिवाइड करके सिंपली उन्हें रूल लगा के और बैलेंस कर लो, ठीक है। एक basic medium का भी क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं हम, M N O four plus I minus in basic medium, हमें बताना है कि क्या आंसर होगा, ठीक है। देखो तो जो MnO4 minus है, ये पता है basic medium में किसमें कन्वर्ट होता है, it getting converted to M N O two, और जो आई माइनस है ये कन्वर्ट हो जाता है हमारे पास आई ओ थ्री माइनस में, ठीक है। तो basic medium में कुछ इस तरह से चलता है। देखो यहाँ पर इसका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस सेवन है, प्लस सेवन से प्लस फोर में जा रहा है, क्या हो रहा है, रिडक्शन। ऑक्सीडेशन नंबर कैसे निकालते हैं, रिडॉक्स वाले लेक्चर में आप देख सकते हो। आई माइनस यहाँ पर माइनस वन है और यहाँ पर कितने में जा रहा है ये, थ्री टू या सिक्स प्लस फाइव में जा रहा है। तो ये हमारे पास हो रहा है माइनस वन से plus five, this is oxidation, ठीक है। अब देखो सबसे पहले लिखते हैं ऑक्सीडेशन हाफ Reaction. तो ऑक्सीडेशन हाफ Reaction में क्या हो रहा है, आई माइनस कन्वर्ट हो रहा है आई ओ थ्री माइनस में, आयोडीन सिंगल आयोडीन सिंगल, तो इसको बैलेंस करने की जरूरत नहीं है। ऑक्सीजन देखो यहाँ पर तीन ऑक्सीजन है और यहाँ पर एक भी ऑक्सीजन नहीं है, तो ये है हमारे पास रिच साइड, ये है डेफिशिएंट साइड, ठीक है। और ऑक्सीजन बैलेंस करने का रूल क्या था, देखो डिफरेंस कितने का है यहाँ पर, यहाँ पर जीरो ऑक्सीजन, यहाँ पर तीन ऑक्सीजन, तो डिफरेंस कितने का है, तीन ऑक्सीजन का डिफरेंस है। तो रूल क्या था कि जिस तरफ रिच साइड होती है उस तरफ equivalent number of water molecule add कर देते हैं। तो यहाँ पर तीन का डिफरेंस है, तो क्या करेंगे यहाँ पर थ्री एच टू ऐड कर देंगे और six O H minus, six O H minus add कर देंगे हम उसके अपोजिट साइड में, ठीक है। तो सिक्स ओ एच माइनस हमने ऐड कर दिया उसके अपोजिट साइड में। अब देखो बैलेंस हो चुका है, इस तरफ माइनस वन और माइनस सिक्स, यहाँ पर माइनस सेवन का चार्ज है और यहाँ माइनस वन का चार्ज है। तो अगर मैं यहाँ पर सिक्स इलेक्ट्रॉन और ऐड कर दूँ तो माइनस वन पहले से ही था, सिक्स इलेक्ट्रॉन मैंने और ऐड कर दिए, तो टोटल कितना चार्ज हो गया यहाँ पर माइनस सेवन, इस तरफ भी माइनस सेवन है, इस तरफ भी माइनस सेवन है, दोनों बैलेंस हो गए, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ऑक्सीडेशन वाला जो पार्ट है वो बैलेंस हो जाता है। नेक्स्ट देखो रिडक्शन ऑफ Reaction वाला पार्ट, MnO4 माइनस किस में कन्वर्ट हो रहा है, एम एन ओ टू में। तो सिंगल मैग्नीज सिंगल मैग्नीज कोई करना ही नहीं है इसमें। इस तरफ देखो चार ऑक्सीजन है, इस तरफ दो ऑक्सीजन, कितने का डिफरेंस है, दो ऑक्सीजन का डिफरेंस है। तो क्या करेंगे, रिच साइड में दो वाटर मॉलिक्यूल ऐड कर देंगे, उसके अपोजिट में उसके डबल ओ एच माइनस ऐड कर देंगे। Reaction बैलेंस हो चुका है। इलेक्ट्रॉन देखो यहाँ पर माइनस वन, यहाँ पर फोर माइनस, ठीक है। तो क्या करो यहाँ पर थ्री इलेक्ट्रॉन और ऐड कर दो, तो बैलेंस हो गया Reaction. यहाँ पर भी कितना हो गया, थ्री इलेक्ट्रॉन ऐड करते के साथ ही माइनस फोर हो गया, और यहाँ पर तो माइनस फोर चल ही रहा है। तो इस तरह से हम इसको बैलेंस कर लेंगे। अब इसके बाद क्या करेंगे, देखो जो दोनों Reaction है उसमें इलेक्ट्रॉन कटने चाहिए, अगर नहीं कट रहे हैं तो हम उसे किसी भी सुटेबल नंबर से मल्टीप्लाई करके इलेक्ट्रॉन इक्वल कर लेंगे, उसके बाद ऐड कर देंगे, ठीक है। देखो ओ एच आर और आर एच आर को बैलेंस करने के बाद हमें क्या करना होता है, इलेक्ट्रॉन को कट करना रहता है। तो यहाँ पर सिक्स इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर थ्री इलेक्ट्रॉन है। तो क्या करो, इस वाली पूरी इक्वेशन को अगर मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूँ तो थ्री इंटू टू कितना हो जाएगा, यहाँ पर भी सिक्स हो जाएगा। तो चलो एक बार मैं Reaction को दोबारा से लिख लेता हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास MnO4 माइनस प्लस, देखो टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो टू लगा देंगे, two into two four H two O plus three into two six electron gives out Two M N O two plus eight O H minus. तो इस तरह से हमने इसको टू से मल्टीप्लाई करके लिख लिया। ऊपर वाली इक्वेशन को एज इट इज उतार दो, I minus plus six O H minus gives out I O three minus plus three H two O plus six electron. ठीक है, ये हमारे पास आ गई टोटल रिएक्शन। अब देखो सिक्स इलेक्ट्रॉन सिक्स इलेक्ट्रॉन, एक बात ध्यान रखनी है हमें, जब भी हम रिएक्शन को बैलेंस कर रहे हैं तो हमारे पास जो इलेक्ट्रॉन है ओ एच आर के और आर एच आर के, ये अपोजिट साइड में ही आने चाहिए। तो देखो सिक्स इलेक्ट्रॉन से सिक्स इलेक्ट्रॉन कट गए, इसके अलावा सिक्स ओ एच इससे एट कट गया, यहाँ पर टू बच गया, थ्री एच टू ओ और यहाँ फोर एच टू ओ कट गया, यहाँ पर एक बच गया। तो फाइनली हमारे पास जो भी बचा हुआ है उसको लिख दो, two M N O four minus plus I minus plus H two O gives out two M N O two plus I O three minus plus two O H minus. ठीक है, कटने से जो जो बचा था उसे हमने क्या किया, लिख लिया। अब देखो चेक करते हैं बैलेंस हुआ नहीं हुआ। दो मैंगनीज, इधर भी दो मैंगनीज, सिंगल आयोडीन, इधर भी सिंगल आयोडीन, ऑक्सीजन देखो इस तरफ टू इंटू फोर और यहाँ से वन, तो एट यहाँ से और वन यहाँ से, तो टोटल कितने हो गए ऑक्सीजन, टोटल नाइन ऑक्सीजन हो गए। यहाँ पर देखो टू इंटू टू तो फोर ऑक्सीजन तो यहाँ से, थ्री ऑक्सीजन यहाँ से और टू ऑक्सीजन यहाँ से, तो फोर प्लस थ्री प्लस टू कितने ऑक्सीजन हो गए टोटल, नाइन ऑक्सीजन हो गए यहाँ पर भी। ठीक है, हाइड्रोजन देखो दो हाइड्रोजन यहाँ पर और दो हाइड्रोजन यहाँ पर, तो एलिमेंट हमारे सारे बैलेंस हैं। अब देखो चार्ज चेक करते हैं, चार्ज बैलेंस है कि नहीं बैलेंस है। टू माइनस ये माइनस वन, तो टोटल यहाँ पर कितने हो गए, टोटल इस तरफ चार्ज जो है वो माइनस थ्री का चार्ज है। तो इस तरह से basic medium में हम रिएक्शन को बैलेंस करते हैं। basic medium का हम एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। M N four minus plus, देखो basic medium की जो रिएक्शन थी कौन किसमें कन्वर्ट हो रहा था, ये वाला हमने देख लिया। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं, लाइक ये वाला देखते हैं, thiosulphate to sulphate. ठीक है, S two O three two minus thiosulphate. अब देखो ये basic medium रहेगा तो basic medium में कहाँ जाएगा ये, M N O two plus S O four two minus. ठीक है, देखो यहाँ प्लस सेवन से कहाँ जा रहा है, प्लस फोर, यहाँ पर और रिडक्शन और यहाँ पर होगा ऑक्सीडेशन, अगर एक रिडक्शन हो रहा है दूसरा ऑक्सीडेशन ही होगा। ठीक है, यहाँ सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालोगे, देखो कैसे निकालते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट, सल्फर दो है तो टू एक्स, ऑक्सीजन कितना होता है माइनस टू, कितने ऑक्सीजन है three, total minus two charge, तो टू एक्स इक्वल टू ये इधर चला आएगा तो यहाँ पर हो जाएगा मेरे पास फोर, एक्स कितना आ गया प्लस टू, तो सल्फर यहाँ पर प्लस टू की स्टेट में है।
तो सबसे पहले ऑक्सीडेशन हाफ Reaction देखते हैं। तो यहाँ पर S two O three two minus में ये किसमें कन्वर्ट हो रहा है, ये S O four two minus में कन्वर्ट हो रहा है। तो पहले क्या करो, ऑक्सीजन को छोड़ के जो दूसरे एलिमेंट है उन्हें बैलेंस कर लो। तो देखो यहाँ पर दो सल्फर है, यहाँ पर एक सल्फर है, तो क्या करो यहाँ पर सिंपली टू लगा दो। दोनों तरफ कितने, दो दो सल्फर हो गए। अब देखो यहाँ पर जो टोटल ऑक्सीजन है वो कितने हैं, थ्री, और यहाँ पर टोटल ऑक्सीजन टू इंटू फोर कितने हो गए टोटल, एट ऑक्सीजन। तो यहाँ पर एक तरफ एट ऑक्सीजन, एक तरफ थ्री ऑक्सीजन है। कितने का डिफरेंस है, जो डिफरेंस है वो है फाइव ऑक्सीजन का। basic medium हम करते क्या थे, जितने भी ऑक्सीजन का डिफरेंस होता था उसको हम रिच साइड ऑफ ऑक्सीजन में ऐड कर देते थे। तो यहाँ पर फाइव का डिफरेंस है, तो यहाँ पर क्या करेंगे, five H two O add कर देंगे रिच साइड में, और उसके अपोजिट में ऐड कर देंगे टेन ओ एच माइनस। इतना करते के साथ ही जो Reaction है वो बैलेंस हो जाएगी। देखो दो सल्फर, इस तरह भी दो सल्फर, ऑक्सीजन देखो दस यहाँ से और तीन यहाँ से, टोटल तेरह ऑक्सीजन है। यहाँ पर देखो टोटल एट यहाँ से हो गई, फोर टू जाए एट, और फाइव ऑक्सीजन यहाँ से, थर्टीन ऑक्सीजन यहाँ पर भी है, टेन वाटर और टेन हाइड्रोजन, इस तरह भी टेन हाइड्रोजन। तो एलिमेंट सारे बैलेंस है। अब चार्ज देखते हैं, यहाँ पर माइनस टू का चार्ज है और ये टेन माइनस का चार्ज है, तो टोटल चार्ज होगा यहाँ पर वो माइनस ट्वेल्व हो गया। यहाँ पर देखो टू टू जा फोर, तो फोर माइनस का चार्ज यहाँ पर और बाकी कुछ नहीं है, तो यहाँ पर ट्वेल्व माइनस है और यहाँ पर फोर माइनस। तो क्या करो, यहाँ पर एट इलेक्ट्रॉन और ऐड कर दो। तो एट इलेक्ट्रॉन, जहाँ इलेक्ट्रॉन आएगा क्या लेके आएगा, नेगेटिव लेके आएगा। तो माइनस फोर और माइनस एट कितने हो गए, माइनस ट्वेल्व। दोनों तरफ चार्ज क्या हो गए, इक्वल हो गए। नेक्स्ट देखते हैं रिडक्शन हाफ Reaction। तो रिडक्शन हाफ Reaction में परमैंगनेट किस में कन्वर्ट हो रहा था, मैंगनीज डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो रहा था। और सिंपल सा इसको balancing हमने पहले भी देखा हुआ है। तो फोर इधर टू, टू का डिफरेंस है, तो यहाँ पर टू वाटर ऐड कर लो, यहाँ पर फोर ओ एच, इस तरफ थ्री इलेक्ट्रॉन। तो इस तरह से हमारे पास जो ये वाला Reaction है ये बैलेंस हो जाता है। अब देखो मुझे करना क्या है, मुझे इलेक्ट्रॉन काटने हैं। इस तरफ है थ्री इलेक्ट्रॉन और इस तरफ है एट इलेक्ट्रॉन, तो कट तो सकता नहीं है, तो क्या करो इनको एक कॉमन मल्टीपल पे ले आओ। तो कॉमन मल्टीपल पे कैसे आएगा, अगर मैं इस वाली इक्वेशन को एट से मल्टीप्लाई कर दूं और इस वाली इक्वेशन को मल्टीप्लाई में कर दूं थ्री से, तो दोनों पे इलेक्ट्रॉन कहाँ पहुँच जाएंगे, ट्वेंटी फोर में पहुँच जाएंगे। तो चलो इसको मल्टीप्लाई करके दोबारा से लिखते हैं। This is three S two O three two minus, ये हो जाएगा thirty O H minus gives out six S O four two minus plus fifteen H two O plus twenty four electron. ठीक है, सेकेंड वाला लिखें, eight M N O four minus plus sixteen H two O plus twenty four electron gives out eight M N O two plus thirty two O H minus. तो इस तरह से हमने इसको मल्टीप्लाई करके दोनों इक्वेशन लिख ली। अब चलो इसको काटते हैं। देखो ट्वेंटी फोर इलेक्ट्रॉन से ट्वेंटी फोर इलेक्ट्रॉन गए, थर्टी ओ एच और थर्टी टू ओ एच, यहाँ पर कितने बचे, टू ओ एच बच गए।
Sixteen H two O, fifteen H two O, तो यहाँ पर सिंगल एच टू ओ बच गया और तो कुछ कटेगा नहीं, तो जो बच गया उसे आप दोबारा से लिख दो। तो क्या क्या बचा हमारे पास, eight M N O four minus plus three H two O three two minus plus H two O gives out eight M N O two plus six S O four two minus plus two O H minus, ठीक है। तो कटने से जो जो बचा उसे हमने क्या किया, दोबारा से लिख दिया। अब चलो चेक करते हैं कि यह सही है नहीं सही है। देखो सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले जो एलिमेंट्स हैं उन्हें चेक करो। Eight manganese, eight manganese, sulphur देखो यहाँ पर थ्री टू या सिक्स और यहाँ पर भी सिक्स सल्फर है। हाइड्रोजन यहाँ पर टू और यहाँ पर भी देखो टू हाइड्रोजन है। अब देखो ऑक्सीजन कैलकुलेट करते हैं, टोटल ऑक्सीजन कितने हैं यहाँ पर। यहाँ पर ऑक्सीजन एट इंटू फोर, यहाँ पर ऑक्सीजन थ्री इंटू थ्री और यहाँ पर एक, तो टोटल कितने हो गए, ये हो गए थर्टी टू, ये नाइन और ये वन, तो total we have forty two oxygen on this side. इधर देखो eight into two, six into four और ये टू, तो sixteen plus twenty four plus two that is forty two. तो दोनों तरफ कितने कितने ऑक्सीजन है, फोर्टी टू ऑक्सीजन है, ठीक है। तो हमने इस तरह से देख लिया एलिमेंट जो है वो सारे के सारे बैलेंस हैं। अब देखते हैं हम कि चार्ज बैलेंस है कि नहीं बैलेंस है। देखो इस तरफ eight M N O four minus है तो एट नेगेटिव, इसके अलावा थ्री और मेटाबाइसल्फाइड thiosulphate पर जो चार्ज है वो माइनस टू का है तो थ्री इंटू माइनस टू, तो टोटल चार्ज कितना होगा यहाँ पर, एट यहाँ से और माइनस सिक्स यहाँ से, तो टोटल चार्ज हो गया यहाँ पर हमारे पास माइनस का फोर्टीन। इस तरफ चार्ज देखो कितना है, सिक्स इंटू माइनस टू, तो माइनस ट्वेल्व तो यहाँ से हो गया। इसके अलावा माइनस टू ओ एच है तो माइनस टू चार्ज यहाँ से हो गया, तो टोटल चार्ज कितना हो गया यहाँ पर माइनस फोर्टीन। तो देखो यहाँ पर भी माइनस फोर्टीन और यहाँ पर भी माइनस फोर्टीन, तो दोनों तरफ चार्ज क्या है, बैलेंस है। सो इस तरह से हम oxidising property of M N O four में जो Reaction है उसे बैलेंस कर सकते हैं, ठीक है। तो एक बार दोबारा से रिकैप कर लेते हैं अभी तक हमने क्या क्या पढ़ा। देखो टॉपिक स्टार्ट किया था हमने Oxidising action of KMnO4। सबसे पहले देखा था हमने कि acidic और basic medium में कैसे कैसे हम रूल होते हैं, कैसे कैसे बैलेंस करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमने देखा था कि इक्विवेलेंट वेट कैसे निकालते हैं, acidic medium में कैसे निकालते हैं, इसके अलावा basic medium में कैसे निकालते हैं, ठीक है। उसके फॉर्मूला देखा था हमने, इक्विवेलेंट वेट का फॉर्मूला क्या होता है basic medium में, न्यूट्रल मीडियम में। नेक्स्ट हमने देखे थे Oxidising action of KMnO4 जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो acidic medium में क्या क्या Oxidising एक्शन होते हैं, basic medium में क्या क्या Oxidising एक्शन होते हैं, दोनों चीज़ें देखी हमने। इसके अलावा फिर हमने देखे थे क्वेश्चन कि क्वेश्चन कैसे कैसे बैलेंस करते हैं acidic medium में। This is question number two, this is question number three, और ये देखा था हमने एक basic medium में, ठीक है। तो दो basic medium में देखे हमने, दो acidic medium के देखे, ठीक है। तो इस तरह से हम बैलेंस करते हैं किसी भी redox reaction को। This is about the oxidising action of the KMnO4।